Hello friends, Somya's kitchen में आपका स्वागत है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना raj kachori, एकदम फूली फूली ऐसी ही बनेगी। तो इसके लिए मैंने लिया है ये डेढ़ कप सूजी ली है। डेढ़ कप सूजी जो नॉर्मल वाली सूजी होती है, बहुत ज़्यादा मोटी वाली भी नहीं है, बहुत ज़्यादा महीन वाली भी नहीं है, जो नॉर्मल सूजी आती है ना वही ली है। डेढ़ कप, डेढ़ कप मतलब ये आधा कप है मेरे हाथ में, तो आधा आधा कप तीन बार किया है और आधा आधा कप तीन बार ही मैदा को लेंगे, यानी कि डेढ़ डेढ़ कप मैदा को लिया है और दोनों को मिक्स करके छान लेंगे और लेबल करके लेना है। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से ले रही हूँ, तो मैं पूरी डिटेल में आपको बता रही हूँ किस तरीके से हमें raj kachori बनानी है। बहुत ही अच्छी बनती है, तो आप इसी तरीके से सेम raj kachori को बनाएं। दा सूजी को और मैदा को छान लिया। अब इसमें one teaspoon red chilli powder डाला है, कश्मीरी रेड चिली पाउडर है और ये है बेकिंग पाउडर। तो वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डाला है पहले मैंने और फिर हाफ टी स्पून डाल रही हूँ। और जो बेकिंग पाउडर है उसको भी लेबल करके ही डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं। और one and the half teaspoon नमक डालेंगे और नमक को थोड़ा सा कम भी कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये ऑयल, ऑयल को सिक्स टेबल स्पून डालना है और बिल्कुल नाप करके ही डालना है इस तरीके से। सिक्स टेबल स्पून डाल करके और उसके बाद ऑयल को अच्छी तरीके से मैदा में, सूजी में मिक्स कर देना है। आप देख सकते हैं एकदम इस तरीके से मैदा हो जाएगी, जैसे कि होती है ना करारी सी, एकदम भुरभुरी सी। और अच्छी तरीके से मिक्स कर देना जिससे कि नमक, बेकिंग पाउडर सभी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगी। ये देख सकते हैं आप इस तरीके से। और इसमें डालेंगे पानी। ये एक कप भर के पानी लिया है और चौथाई कप और रखा हुआ है मैंने। कभी-कभी सूजी ना ज़्यादा पानी पीती है तो, लेकिन पानी को ना थोड़ा-थोड़ा ही करके डालें, एक साथ ना डालें, कहीं ज़्यादा पतला हो गया ना मिक्सचर तो फिर वो बेलने में नहीं आएगा, तो इसलिए मैंने थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से बांधते जाएंगे, देखिए। और पूरी जो वीडियो है पूरी डिटेल में है, आपको किस तरीके से क्या करना है, कैसे करना है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इस तरीके से मार करके ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है ना ही ज़्यादा कड़क है। और मार करके मैं टिफ़िन में रख दे रही हूँ आधे घंटे के लिए, जिससे कि सूजी और मैदा फूल जाएगी अच्छी तरीके से, में एयर नहीं लगती। और ये देखिए करीब डेढ़ से दो टेबल स्पून पानी बचा है। अब आधा घंटा हो गया रखे हुए, तो ये मैंने कपड़ा लिया है और डबल करके कपड़ा लिया है और पानी से हल्का सा गीला कर देंगे। इसके अंदर कपड़े से ढक करके हम जो raj kachori बनाएंगे ना उसको रखेंगे बेल बेल करके। आप देख सकते हैं आधा घंटा हो गया तो जो सूजी है वो फूल चुकी है और थोड़ी सी ज़्यादा ही सूजी फूल गई है। तो जो मैदा है, आटा है जो कड़क हो गया है थोड़ा, तो, तो मैं वन टेबल स्पून पानी और डाला है और अच्छी तरीके से मिक्स करके इस तरीके से आप लोई बना करके देख लें, अगर लोई फटी फटी सी बन रही है तो थोड़ा सा पानी मिला करके और फिर मिला करके रख दें। और ये देखिए लोई फटी फटी तो नहीं बन रही थी, लेकिन हल्का सा दाना आ रहा था सूजी का, तो मैं इसको फिर से 10-15 मिनट के लिए रख दे रही हूँ। अब 10-15 मिनट फिर से हो गए हैं। अब सूजी को इस तरीके से फिर से मल लेंगे और करीब एक मिनट तक सूजी को मलेंगे, क्योंकि थोड़ा सा पानी डाला था ना, तो इस तरीके से अब इसकी लोइयाँ तोड़ लेंगे, चार पांच लोई तोड़ लेंगे, जिससे कि हम सूजी की जो राज कचौड़ी है वो अच्छी तरीके से बेल सकें। और ये देखिए इस तरीके से, और एकदम चिकनी चिकनी सी लोई बना लेंगे इस तरीके से दबा दबा करके। और जितनी भी, जितनी बड़ी आप बेल सकें, मतलब आप हो सकता है जैसे पूड़ी की तरह लोई तोड़ लें आप, और सिंगल सिंगल भी बेल सकते हैं, या फिर एक में से तीन चार लोई भी वो मतलब राज कचौड़ी को भी तोड़ सकते हैं। ये आपके ऊपर है आपको किस तरीके से बेलना है। और राज कचौड़ी जो होती है ना, ना ही ज़्यादा मोटी बेली जाती है, ना ही ज़्यादा पतली बेली जाती है। जैसे पूड़ी होती है ना, उससे हल्की सी थिक बेली जाती है। ये मैंने एक लोई ली है और पूरी इसको बेल लिया है। ये देख सकते हैं आप, थोड़ी सी मोटी है। अब इसको कट कर लेंगे। ये कटोरी ले रही हूँ, आप गिलास ले लें, कटोरी ले लें, किसी चीज़ का ढक्कन ले लें। तो ये थोड़ी ज़्यादा बड़ी हो गई है तो मैं छोटी कटोरी ले रही हूँ। छोटी कटोरी से इस तरीके से काट ले रही हूँ। शेप आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, छोटी बड़ी। अगर बिल्कुल बड़े साइज़ की बनानी है तो बड़े साइज़ की कटोरी ले सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, ये कितनी थिक है अभी। अब इसको बेलेंगे फिर से और उलट पुलट करके बेलेंगे, दोनों तरफ से पलटते जाएंगे, फिर बेलते जाएंगे, फिर पलटते जाएंगे, फिर बेलते जाएंगे और बिल्कुल पतला बेल लेंगे, जैसे कि पूड़ी होती है उस तरीके से बेल लेंगे। और बेल करके कपड़े के नीचे रख देंगे, ढक करके ही रखना है जिससे कि पूड़ी सूखे ना। अगर पूड़ी सूख जाएगी तो वो फूलेगी नहीं अच्छी तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके से पूड़ी को बेल करके रखना है। अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपको मतलब इसी तरीके से बनानी है तो आपकी राज कचौड़ी बहुत ही अच्छी बनेगी, crispy बनेगी और एकदम फूली फूली बनेगी। ये देख सकते हैं आप, सभी राज कचौड़ी को मैं इसी तरीके से बेल बेल करके कपड़े के नीचे रख दूँगी। ये देखिए इस तरीके से सभी राज कचौड़ी को कपड़े के नीचे रखना है और इस तरीके से रखना है जहाँ से सबसे पहले राज कचौड़ी रखी है ना, मतलब पूड़ी बेल करके रखी है, वहाँ से सबसे पहले डालना है। जो सबसे बाद में रखी है उसको सबसे बाद में कढ़ाई में तलने के लिए डालना है। और करीब 10 से 15 मिनट तक राज कचौड़ी को इसी तरीके से रखा रहने देंगे। उसके बाद ऑयल को गर्म करने रखेंगे। ऑयल एकदम गर्म होना चाहिए तभी राज कचौड़ी फूलती है। देख सकते हैं ऑयल थोड़ा सा कम गर्म था तो कचौड़ी पूरी तरीके से फूली नहीं है। और फिर ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो गया तो देखिए एकदम कचौड़ी कितनी अच्छी तरीके से फूली, एकदम गुब्बारे की तरह फूल गई है। और ऐसी ही राज कचौड़ी बनती है, बहुत ही अच्छी बनती है, crispy बनती है। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें और कमेंट करें।
और आप किस तरीके की रेसिपी देखना चाहते हैं मेरे चैनल पर प्लीज़ बताएँ। ये देख सकते हैं आप, पूरी डिटेल में आपको बता रही हूँ। और करीब तीन से चार मिनट आराम से लग जाते हैं एक राज कचौड़ी को सीखने में। गैस को मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखेंगे। जब ऑयल एकदम गर्म हो जाता है ना एक बार, तो उसको फिर मीडियम टू हाई फ्लेम पे कर दें। हल्का सा, ना ही एकदम फुल फ्लेम पे होना चाहिए, ना ही एकदम मीडियम होनी चाहिए। और इस तरीके से सिकती रहेगी। अगर लगे कभी कि एकदम तेज़ हो गई है तो आप थोड़ा सा उसको स्लो कर सकते हैं। और ये मैं छलनी में रखती जा रही हूँ क्योंकि राज कचौड़ी में कभी-कभी थोड़ा ऑयल आ ही जाता है, तो वो सारा ऑयल राज कचौड़ी में से निकल करके छलनी के ज़रिए एक कटोरे में आ जाता है। और ये डिब्बे में मैंने लगा लिया एक कपड़ा नीचे और उसके ऊपर लगा दिया टिश्यू पेपर, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत भी ऑयल होगा तो वो सारा टिश्यू पेपर सोख लेगा। और ये देखिए फटाफट फूलती जा रही है, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही है मुझे राज कचौड़ी को फुलाने के लिए। देखिए जो एक्स्ट्रा ऑयल था ना वो सारा कटोरे में आ गया है। अब कचौड़ियों को धीरे धीरे करके सब एक डिब्बे में रख देंगे। देख सकते हैं कितना crispy बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। मैंने लाइव में आपको इसकी सर्विंग जो है लाइव में दिखाई है और मैंने वो वीडियो भी अपलोड कर दी है अपने YouTube चैनल पर और फेसबुक पर लाइव गई थी मैं, तो लाइव में दिखाया था। बहुत ही crispy बनी है, ये देख सकते हैं एकदम।